हम लोग Bhagwad Gita के तीसरे अध्याय के पहले श्लोक को देख रहे हैं। तीसरा अध्याय शुरू करेंगे। दूसरे अध्याय को सुन करके, उसकी शिक्षाओं को सुन करके अर्जुन के मन में थोड़ा एपरेंट कॉन्ट्राडिक्शन हो गया। एपरेंट मतलब प्रतीत होने वाला विरोधाभास। विरोधाभास था नहीं, लेकिन ऐसा अनुप्रतीति उनकी हो रही थी। यही होगा वैदिक वैदिक ज्ञान में कोई विरोधाभास होता नहीं है। विरोधाभास व्यक्ति को महसूस होने लगता है क्योंकि उसकी बुद्धि में मोह है। तो इसी कारण से अर्जुन ये श्लोक बोल रहे हैं कि आप कह रहे हो कि आत्म विषयणी बुद्धि बहुत अच्छी है, श्रेष्ठ है, निश्चयात्मक बुद्धि और व्यवसायत्मिका बुद्धि बहुत अच्छी है। तो आप मुझे इस घोर कर्म में क्यों नियोजित कर रहे हैं? आत्मा का साक्षात्कार करना चाहिए, इंद्रिय संयम करना चाहिए, है कि नहीं? सर्व सर्वाणिंद्रिय संयम या युक्त आसित मतपरा आपकी सेवा होनी चाहिए। ये घोर कर्म आपकी सेवा है क्या? इस प्रकार का युद्ध आप क्यों नहीं, मैं हमको क्यों नियोजित कर रहे हैं? और आप स्वयं ही नियोजित कर रहे हैं। एक तरफ कहते हैं कि आत्मविषयणी बुद्धि बहुत अच्छी है और दूसरी तरफ आप हमको युद्ध विषयणी बुद्धि में प्रवेश, निवेशित कर रहे हैं। ये क्या बात हुआ? ये हमको समझ में नहीं आ रहा है। या तो आप समझ रहे हैं, मैं कहूँ कि ये बहुत अच्छी चीज़ है और ये चीज़ थोड़ी कम है, अच्छी है, तो उसके बाद मैं बोलूँगा ना अच्छी चीज़ की तरफ जाओ। आप बोल दिए कि आत्मविषयक बुद्धि, विषयणी बुद्धि बहुत अच्छी है और हमको नियोजित कर रहे हैं अपने घोर कर्म में, हिंसात्मक कर्म में, इससे कौन सा आत्मा का साक्षात्कार होगा? ऐसे करके उनके मन में एक डाउट आ गया, तो उसको वह यहाँ पे क्लियर कर रहे हैं। क्लियर कर रहे हैं मतलब पूछ रहे हैं। मेरे पीछे बोलिए। अर्जुन उवाच
अर्जुन उवाच।
ज्यायसी चेत कर्मणस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन।
जायसी चेत् कर्मस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन।
तत्किं कर्मणि घोरे मां नियोजयसि केशव।
तत्किं कर्मणि घोरे मां नियोजयसि केशव।
अर्जुन उवाच
अर्जुन उवाच।
ज्यायसी चेत कर्मणस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन।
जायसी चेत् कर्मणस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन।
तत्किं कर्मणि घोरे मां नियोजयसि केशव।
तत्किं कर्मणि घोरे मां नियोजयसि केशव।
अर्जुन उवाच ज्यायसी चेत कर्मणस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन।
अर् जायसी चेत् कर्मणस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन।
तत्किं कर्मणि घोरे मां नियोजयसि केशव।
तत्किं कर्मणि घोरे मां नियोजयसि केशव।
हम इसका पारायण अभी नहीं कर रहे हैं, हमको काफ़ी सारी बातें इसमें बोलनी है और समय भी दिख रहा है, समय तो बहुत तेज़ी से भाग रहा है।
अर्जुन ने कहा, हे जनार्दन, हे केशव, यदि आप बुद्धि को सकाम कर्म से श्रेष्ठ समझते हैं तो फिर आप मुझे इस घोर युद्ध में क्यों लगाना चाहते हैं? बुद्धि कैसी बुद्धि? आत्म विषयक बुद्धि। यहां तक बोल गया, बोल भी दिया था भगवान ने, या निशा सर्वभूतानाम तस्याम जागृति संयमी यस्याम जागृति भूतानि स निशा पश्यतो मुने। तो अब जो संयमी व्यक्ति है उसके लिए तो ये ये जो कर्म है, युद्ध, ये तो जीतने के लिए किया जा रहा है ना। इसीलिए प्रभुपाद अनुवाद कर रहे हैं कि सकाम कर्म कामना से किया जा रहा है ना, युद्ध तो जीतने के लिए किया जा रहा है, राज्य जीतेंगे या स्वर्ग, या मरेंगे तो स्वर्ग भोगेंगे इत्यादि। तो इसमें क्या लगा रहे हैं आप? आत्मविषयक बुद्धि में हमको लगाना चाहिए। आप अच्छा कह रहे हैं बहुत अच्छा है, ऐसी बुद्धि में स्थित होकर के मृत्यु काल में व्यक्ति ब्रह्म निर्वाण को प्राप्त कर लेता है। ऐसा ब्राह्मी स्थिति पार्थ नैनम प्राप्य विमोहयति सत्वा समंत काले भी ब्रह्म निर्वाण इच्छति इत्यादि। तो आप तो उसका इतना गुणगान कर रहे हैं और उसके बाद फिर हमको उस कर्म में क्यों नियोजित कर रहे हैं? ये इंटरेस्टिंग है कि भगवान ने सब बोला कि बुद्धि बड़ी श्रेष्ठ, लेकिन ये नहीं बोला कि युद्ध मत करो। दूसरे अध्याय में बोले कि युद्ध मत करो, ये बोल रहे हैं कि ऐसी आत्म विषयणी बुद्धि बहुत अच्छी है, व्यवसायत्मिका बुद्धि बहुत अच्छी है, लेकिन युद्ध नहीं करने के लिए नहीं बोल रहे हैं। तो जरा इसको देखेंगे क्या बातें हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं। अन्वय देखिए, अर्जुन वाचा मतलब अर्जुन ने कहा, जनार्दन केशव, हे जनार्दन हे केशव। इनका क्या इंपोर्ट है वो आप टीका में देखेंगे अभी। चेत, चेत मतलब यदि, चेत ते बुद्धि कर्मणः जायसी मतः, यदि आपको गुणातीत भक्ति विषयणी बुद्धि मतलब वही जो बुद्धि भगवान की भक्ति को ग्रहण करे, कर्मणः जायसी कर्म की अपेक्षा श्रेष्ठ मता मान्य है, आप ये मानते हो कि बुद्धि इस कर्म से श्रेष्ठ है, तत तो माम घोरे कर्मणि किम नियोजसी, मुझे युद्ध रूप घोर कर्म में क्यों नियोजित कर रहे हैं? बहुत स्पष्ट है, व्याख्या करने की जरूरत नहीं है। संस्कृत देख लीजिए, जायसी चेत कर्मणस, अगर आप कर्म से श्रेष्ठ मानते हैं, ते मता, जायसी चेत कर्मणस ते मता, अगर आपका ये मत है, अगर आपका ये मत है मतलब आपने स्पष्ट बोला ये कि ऐसे मेरा मत है, तो अगर आपका ये मत है कि जायसी ज्यादा है, अधिक है, श्रेष्ठ है, किस क्या चीज श्रेष्ठ है? कर्म से श्रेष्ठ है। क्या श्रेष्ठ है? बुद्धि, यानी आत्मविषयणी बुद्धि कर्म से श्रेष्ठ है। हे जनार्दन, तत् किम कर्मणि घोर है, तब फिर क्यों इस घोर कर्म में, इस युद्ध रूपी घोर कर्म में माम नियोजयसि केशव, आप जो ब्रह्मा और शिव को भी नियमन में रखते हैं, आप मुझे इस प्रकार से क्यों नियोजित कर रहे हैं? देवताओं को अपने कंट्रोल में रखने वाले व्यक्ति बड़ा अच्छा होना चाहिए, तो ये इस प्रकार के घोर कर्म में आप मुझे क्यों नियोजित कर रहे हैं?
आपकी बात को टालना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि आप ब्रह्मा जी और शिव, शिव जी को भी नियमन में रखते हैं, तो आप हम पर ऐसा जुल्म क्यों कर रहे हैं, हम पर ऐसा अत्याचार क्यों कर रहे हैं? श्लोक तो समझ में आ रहा होगा, श्रीधर स्वामी की टीका देखिए। इस प्रकार प्रारंभ में ही अशोचान अन्वशोचस्त्वम, श्लोक याद आ रहा है, अशोचान अन्वशोचस्त्वम प्रज्ञावादांश भाषसे गतासु न गतासुश्च नानुशोचन्ति पंडिता इत्यादि श्लोकों के द्वारा आपने मोक्ष के साधनत्व के कारण देह आत्म विवेक बुद्धि को कहा। आपने, आपको याद ही होगा पिछले अध्याय के इस श्लोक को बोलने के बाद कि अर्जुन तुम एक प्रज्ञावान की तरह बात कर रहे हो, लेकिन जो पंडित लोग हैं वह जीवित और मृत दोनों के लिए ही शोक नहीं करते हैं, तुम शोक कर रहे हो, यानी तुम पंडित हो नहीं। और उसके बाद बोलना शुरू कर दिया, ना त्विवाहम जातु नासम न त्वम निर्मे जनाभित जनाधिपः न चैव न भविष्यामः सर्वे वयमतः परम। ऐसा कोई समय नहीं था कि मैं नहीं था, तुम नहीं थे, राजा नहीं थे, यानी कि वहां पे आत्मा और देह के विवेक की बुद्धि दे दी कि नहीं। आत्मा देह से अलग है, यह ज्ञान भगवान ने दिया कि नहीं, शुरुआत में ही दिया कि नहीं। बोलना शुरू किया, तुरंत देना शुरू, डांटना शुरू कर दिया। तो स्वाभाविक सी बात है कि आत्मा की और डायरेक्टेड बुद्धि की तरफ भगवान उसको श्रेष्ठ मान रहे हैं, तुम देह में क्यों आ सकते हो, स्पष्ट है। उसके बाद क्या कहा, एषा ते अभिहिता सांख्ये बुद्धि योगे त्विमां शृणु बुद्ध्या युक्तो यया पार्थ कर्म बंधुहम प्रहास्यसि। इस प्रकार आपने निष्काम कर्मयोग को कहा। आपने समझा, आप समझ रहे थे कि मैं आत्मा का अनुभव नहीं कर पा रहा हूं, आपने तो मुझे आत्मा की बुद्धि दी, लेकिन मैं आत्मा की बुद्धि को से युक्त नहीं हो पा रहा हूं। तो आपने उस आत्मा का अनु, आत्मा का अनुभव कराने वाले निष्काम कर्मयोग को भी कहा। तो बारंबार आप मुझे आत्मा के अनुभव की तरफ ही लेके जा रहे हैं कि नहीं, क्लियर हुआ। परंतु उन दोनों में से कौन सा श्रेष्ठ है यह स्पष्ट रूप से प्रदर्शित नहीं किया। अभी निष्काम कर्मयोग श्रेष्ठ है कि ये सांख्य श्रेष्ठ है जिसमें व्यक्ति आत्मा और अनात्मा का भेद देखता है, ये कौन सा श्रेष्ठ है समझ में नहीं आ रहा। वहां भी भगवान की यह उक्ति की बुद्धि युक्तस्थ युक्तस्य यानी स्थितप्रज्ञस्य अर्थात स्थितप्रज्ञ के निष्कामत्व, नियत इंद्रियत्व, निरहंकारत्वादि गुणों को कहा गया और ऐसा ब्राह्मी स्थिति पार्थ, इस प्रकार इस स्थितप्रज्ञ अवस्था की प्रशंसा करी गई। ये समझ में आया आपको? आपने स्थितप्रज्ञ का वर्णन बहुत सारे श्लोकों में किया। That was starting from 61 onwards, 61 से 71, 72 तक, 72 तक चला था, मैं जहाँ तक स्मरण कर रहा हूँ। 10 श्लोक आपने इसमें बिताए हैं। तो स्थितप्रज्ञ व्यक्ति की गुणों का व्याख्यान किया कि नहीं किया आपने 10 श्लोकों में? और क्या क्या गुण थे? निष्कामत्व, निस्पृह सर्व कामेभ्यो विहाय कामान सर्वान, वो हर प्रकार की इच्छा को त्याग देता है, तो फिर युद्ध करने की इच्छा करेगा स्थितप्रज्ञ व्यक्ति। दूसरा नियत इंद्रियत्व, उसकी सारी इंद्रियां संयमित रहती हैं। कैसे? कूर्मो अंगानि सर्वशः, सारी इंद्रियां एक कूर्म की तरह अंदर उसमें भोगों से अलग रहती। इंद्रियाणि इंद्रियार्थेभ्यस्तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता, जिसकी सारी इंद्रियां अपने इंद्रिय विषयों से अलग रहती हैं।
दूर रहती हैं। तो वहां पे आपने बताया स्थितप्रज्ञ व्यक्ति की, और निरहंकारत्व आदि, निर्ममो निरहंकारः स्वशांतिम अधिगच्छति, ये भी सुना आपने। देख रहे हैं कि आप पारायण करने से खटाखट श्लोक याद आते हैं, तो बड़ा स्पष्ट समझ आया कि उसका निर्मम है। अब भाई जिसको निर्मम है वो युद्ध क्यों करेगा, जब वो समझ रहा है <laughs> कि कुछ है ही नहीं जगत में उसका, तो फिर क्यों युद्ध करेगा? तो इस प्रकार के युद्ध का क्या प्रयोजन बनता है? स्पष्ट समझ में आ रहा है आपको बात? स्थित भाई स्थित प्रज्ञ बनो, ये सब क्या चक्कर में पड़ रहा है, युद्ध करना, झगड़ा करना, ये सब नहीं। और उसके बाद उन्हें एषा ब्राह्मी स्थिति पार्था नैनाम प्राप्य विमुह्यति स्थित्वा स्थित्वास्यापि अंतकाले में, सॉरी स्थित्वा अंतकाले भी ब्रह्म निर्वाण इच्छति। और आपने कहा कि मान लो व्यक्ति दिन भर, पूरा जिंदगी भर प्रयास करे और अंत में भी इस ब्राह्मी स्थिति स्थित प्रज्ञता को प्राप्त कर लेगा तो भगवान के धाम की प्राप्ति हो जाएगी, तो बढ़िया है ना, उसके लिए प्रयास करना चाहिए। तो बुद्धि और कर्म के मध्य बुद्धि श्रेष्ठ है, ऐसा भगवान का अभिमत मानकर अर्जुन ये श्लोक कहते हैं। भगवान स्थित प्रज्ञता का वर्णन कर रहे हैं, लेकिन देखिए स्थित प्रज्ञ व्यक्ति का अर्थ यह नहीं कि वो कोई कार्य नहीं करेगा, लेकिन वो उस कार्य को किस चेतना में करेगा यह महत्वपूर्ण था। और ये इसी भगवान की बात सुनकर उनको लगा स्थित प्रज्ञ मतलब कुछ नहीं करेगा, बस अब चुपचाप बैठा रहेगा, कछुए की तरह अंदर बैठा रहेगा। नहीं, ये बात नहीं बोली गई थी भगवान, लेकिन इनने ऐसा माना। ये बोल रहे हैं ना कि आपका ऐसा मत है, तो वो ऐसा मान रहे हैं कि भगवान श्री कृष्ण का ऐसा अभिमत है कि बस कुछ करो मत, खाली बैठे रहो चुपचाप, ये तुम्हारी स्थित प्रज्ञता है। यदि कर्मों की अपेक्षा मोक्ष प्राप्ति की साधन जो बुद्धि है वह जायसी अर्थात अधिकतरा या श्रेष्ठा है, तब किस लिए आप तस्माद युद्धस्व तस्मात् उत्तिष्ठ ऐसे वचनों के द्वारा बार बार मुझको घोरे अर्थात ऐसे हिंसात्मक कर्म में नियोजसी अर्थात प्रवर्तित कर रहे हैं। ये सुना था ना, तस्माद युद्धस्व यशो नहीं तो आगे बोलेंगे तस्माद युद्धस्व भारता आया था, युद्ध करो, आ, उसके बाद खड़े हो, खड़े हो, पहले ये अर्जुन जी बैठ गए थे, रथोपस्थ रथोपस्थ उपाविशत विसर्ज सशरम चापम शोक संविघ्न मानस, प्रथम अध्याय का आखिरी श्लोक आपने सुना था। वो दुख से शोक संतप्त होकर के बैठ गए, और वो बैठ गए तो युद्ध क्या करेंगे, तो वहां भगवान बोल रहे हैं उठो उठो। आप ऐसा नहीं कि खाली बस वो बुद्धि और कर्म के की श्रेष्ठता को बता रहे हैं, आप नियोजित भी कर रहे हैं। नियोजित ही शब्द आपने यहाँ पे देखा श्लोक में, इसको श्रीधर स्वामी कह रहे हैं कि पिछले अध्याय में बोल रहे हैं भगवान युद्ध करो युद्ध करो, खड़े हो युद्ध करो, विगत ज्वरा इत्यादि इत्यादि। तो आप मुझे नियोजित भी कर रहे हैं। एक तरफ कह रहे हैं कि सर्व स्थित प्रज्ञ होना चाहिए, उसकी बुद्धि आत्मविषय नहीं होनी चाहिए, आत्मा की ओर डायरेक्ट होनी चाहिए, और दूसरी तरफ कह रहे हैं मरो मारो मारो उठो ऐसे करो। ये क्या मतलब है? ऐसा क्यों कर रहे हैं? जब आप अच्छा मानते हैं आत्मा इंद्रिय संयम को, तो वो सब कार्य करने चाहिए। युद्ध करने से कौन सी स्थित प्रज्ञता प्राप्त हो जाएगी?
ठीक है, गीता भूषण टीका। यह तीसरा अध्याय निष्काम कर्म को विस्तार में वर्णित करता है। थोड़ा थोड़ा तो भगवान ने दूसरे अध्याय में बताया था, श्लोक क्रमांक 40 से लेकर के श्लोक क्रमांक 40 से लेकर के छप्पन था या पता नहीं, भूल रहा हूँ कितने में सब था, 52 तक ना, 40 से 40 से लेकर 52 तक कर लीजिएगा। उसके बाद अब मुझे भी याद नहीं आ रहा, लेकिन 40 से 52 ही बात की गई थी। तो यह तीसरा अध्याय निष्काम कर्म को विस्तार में वर्णित करता है। यहाँ पर काम को जीतने का मार्ग भी बताया गया है। काम मतलब काम वासना को जीतने का मार्ग बताया गया है, जिस काम को जीतना सामान्यतः बहुत मुश्किल होता है। इसके बारे में चर्चा हुई थी पिछले अध्याय में, कैसे काम जागृत होता है, और यह भी बता दिया कि स्थितप्रज्ञ व्यक्ति की सारे वो काम से विहाय काम आने सर्वान, लेकिन यह नहीं बताया कि स्थितप्रज्ञ होंगे कैसे, सारी कामनाओं से मुक्त कैसे होंगे। ठीक है, Srila Prabhupada जी का प्रवचन में तीसरे अध्याय भी सुन रहा था, बड़ा सुंदर प्रभुपाद जी कहते हैं, भाई देखो कोई व्यक्ति अगर बहुत बड़ा, मान लीजिए उसने फैक्ट्री खोल के रखी हुई है, अब आप तुरंत कहें कि भाई वो अब तुरंत बंद कर दो उसको, भाई फैक्ट्री के लिए ऐसा तो नहीं कि बड़ी फैक्ट्री के द्वारा ही व्यक्ति जिएगा, तो वह उसके लिए कठिन होगा। लेकिन अब वो कहें कि इस फैक्ट्री का जो धन है वो भगवान की सेवा में लगाओ तो वो उसके लिए आसान होगा। तो कर्मयोग बहुत प्रैक्टिकल है। कोई व्यक्ति कोई कार्य कर रहा है, ऐसा नहीं कि तुरंत छोड़ने के लिए कह दिया जाए, यद्यपि उसके लिए वह जरूरी नहीं है। आत्मा के लिए फैक्ट्री में काम करना, ये बहुत बड़ी फैक्ट्री खोलना कोई जरूरी नहीं है, लेकिन वो तुरंत नहीं त्याग सकता, तो उसका योग तो किया जाए, उसके कर्म फल को, उसके कर्मों को भगवान से जोड़ा तो जाए, तो शुद्धिकरण तो शुरू हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है यहाँ पे सीखने के लिए। अब जैसे अर्जुन के लिए क्षत्रिय हैं तो कहो सब सब छोड़ दो, सब छोड़ दो, युद्ध मत करो, ना, ये होगा नहीं। स्वभावस्तु प्रवर्तते, स्वभाव प्रवर्तित करता है व्यक्ति को, लेकिन उस कर्म को भगवान से जोड़ने से व्यक्ति को, व्यक्ति का शुद्धिकरण होना शुरू हो जाता है। ये कर्मयोग का बहुत बड़ा लाभ है। Is it okay? आप देखिए इस जगत में लोगों को सेवा करना आसान लगता है। आपको बैठ के दो माला जप करो, बहुत लोगों के लिए बहुत भारी हो जाता है। और मोस्टली लोग इसी प्रकार से रजोगुण में हैं। जैसे हमारी दीदी बोलते नहीं नहीं बैठ सकती, मैं बैठ के जब नहीं कर सकती। <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है, जैसे तुम चल के जप करो, कुछ कर्मठ होते हैं लोग, देखा ना, कर्मठ समझते हैं ना कुछ करना है। <laughs> मैंने कहा ठीक है आप प्रसाद बनाइए, आप प्रसाद खाने का ही बिजनेस कर रहे हैं तो ठीक है आप प्रसाद का बिजनेस कीजिए। तो वो चेंज कर दिया कि ना, मैं को नहीं कुछ नहीं करना, बैठ के दिन भर के जप करना ही करना, तो फिर तो भाग जाएंगे वो। ऐसा नहीं कर सकते। लेकिन ऐसा करने से प्रसाद का बिजनेस कर रही है, जो भी कुछ कर रही है, तो उसके द्वारा उसका धीरे धीरे आत्मज्ञान प्रकाशित होगा। Very nice, very nice, you should learn कि पूरे किसकी काउंसलिंग कैसे करनी, सबको से बंद नहीं कर सकते। हर व्यक्ति का स्वभाव है, इच्छाएं हैं, उसको भगवान से जोड़ने का प्रयास किया जाना चाहिए।
तो ये बात डिटेल में इस अध्याय में समझाई जाएगी। अर्जुन के सबसे दयालु सारथी भगवान श्री कृष्ण ने अज्ञान से आवृत ब्रह्मांड का उद्धार करने के लिए अपने ज्ञान के द्वारा उपासना को सिखाने के लिए, भाई सब, भाई मत पर आप अभी तक भगवान ने बताया नहीं कि मैं भगवान हूँ, क्लियरली नहीं बताया दूसरे अध्याय में। अब और क्लियर करेंगे कि भगवान श्री कृष्ण भगवान हैं, उनको कर्म समर्पित किए जाने चाहिए इत्यादि। तो ये जब ज्ञान होगा तब व्यक्ति उनकी उपासना करेगा। जीवात्मा के ज्ञान को पिछले अध्याय में प्रदान करने के उपरांत जो भगवान के ज्ञान का एक अंश है, निष्काम कर्मयोग की शिक्षा दी, जो उस जीवात्मा की अनुभूति का साधन है। बहुत लंबी लाइन हुई, देखिए क्या बात हुई। भगवान ने अपने बारे में तो ज्ञान दिया ही था। क्या दिया था? ऐसा कोई समय नहीं था कि मैं नहीं था, कि तुम नहीं थे और राजा नहीं थे, तो वहां अंतर बता रहे हैं भगवान। भगवान का अंतर देखा गया कि नहीं? उसके बाद मत परा भी बोला था भगवान ने, सर्व इंद्रियाणि संयम युक्त आसीत मत पर मेरी सेवा करता है तब वो इंद्रियों को संयमित कर पाता है। तो ये सब बातें सिखाई थी। फिर बोला था कि जीवात्मा का ज्ञान क्या होता है भाई, जब तक व्यक्ति जीवात्मा को नहीं समझेगा, भगवान को समझ सकता है? कभी नहीं समझ सकता। पहले हम अपने बारे में बात सुनते हैं, आते ही व्यक्ति इसको कोई भक्त नहीं बोलता कि कृष्ण भगवान है, पहले ये बताया कि तुम आत्मा हो, तुम देह नहीं हो। जब हम स्वयं समझेंगे कि हम शाश्वत हैं, हम लोग ज्ञानमय हैं, हम लोग आनंदमय हैं, आनंद चाहते हैं, हमेशा सुख चाहते हैं, तब कुछ कुछ समझ में आके भगवान क्या है। और अगर हम देह ही मानते रहेंगे अपने आप को तो भगवान भी देह जैसे ही लगेंगे, देह ही लगेंगे। Is it okay? आप देख रहे हैं भगवान प्रीचिंग कैसे कर रहे हैं, सबसे पहले आत्मा के ज्ञान के बारे में बता रहे हैं। तो वो आत्मा का ज्ञान भगवान का ज्ञान का अंश है कि नहीं? जैसे मान लीजिए समुद्र कैसा है, अब समुद्र का कैसा है उसको कैसे जानेंगे? समुद्र के एक जल को एनालिसिस करेंगे, थोड़ा सा क्या कहते हैं ड्रॉप को। सूर्य का अंदाजा, सूर्य का हम लोग नहीं अंदाजा लगा पाते, सूर्य की रोशनी को देख करके हम लोग उस सूर्य का अंदाजा लगा लेते हैं। तो सूर्य की रोशनी सूर्य का अंश ही तो हुआ ना। एक बात तो ये थी। दूसरी बात क्या था कि कैसे जीवात्मा की अनुभूति की जाए, तो वह भी आप देख चुके हो। एषा ते विहिता सांख्ये बुद्धि योगे त्वाम शृणु बुद्धिया युक्तो यया पार्थ कर्म बंधम प्रहाससी। तो उस कर्म, निष्काम कर्मियों की बुद्धि भगवान प्रदान किए जिसके द्वारा व्यक्ति का अंतःकरण शुद्ध होगा, भगवान की कृपा प्राप्त करके वह आत्मा का साक्षात दर्शन प्राप्त करेगा। ये सब आसान होगा उन लोगों के लिए जिन्होंने दूसरे अध्याय को खूब जम के पढ़ा है, सुना है, तो उसके लिए कोई कठिनाई नहीं। ये सब बातें रिवाइज की जा रही हैं पिछले दूसरे अध्याय की। इसी विषय को स्पष्ट करने के लिए अब चार अध्यायों में अलग अलग विधियों से समझाया जाएगा। चार का मतलब तीन, चार, पांच और छह। सातवें से भक्ति योग शुरू हो जाएगा, एनालॉइड भक्ति योग। Got it? कर्म की ओर निर्देशित बुद्धि की तुलना में आत्मा की ओर निर्देशित बुद्धि की श्रेष्ठता को स्थापित किया गया था पिछले अध्याय में। अभी श्री स्वामी भी इस बात को समझा रहे थे। इसी संबंध में अर्जुन अब एक सवाल पूछते हैं। समझ पा रहे हैं इस लाइन को? जो सकाम कर्मों में प्रवर्तित बुद्धि है उसको तो भगवान ने बिल्कुल मतलब मना कर दिया था कि भाई क्या बोला था उसमें, आ, कृपणा फल हेतवः, कृपणा फल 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 सकाम कर्मों की ओर जो काम काम कर रहा है वो तो बिल्कुल कृपण है। दूरेण ही अवरम कर्मा बुद्धि योगा धनंजया बुद्धौ शरण मनविच्छा कृपणा फल हेतवः। कृपण है। वाह, मुख से श्लोक ऐसे अपने आप निकल रहा है। ये सब पुराण का लाभ है, बहुत अच्छा है। वहां तपस्या लग रही थी, लेकिन आप देखो कितना लाभ हो रहा है। आप लोग भी खटाखट बोल रहे हो, मेरे मुख से भी आ रहा है। Becoming some kind of brahmanas. Okay, ठीक है। तो यदि आप आत्मा की ओर निर्देशित बुद्धि को निष्काम कर्म की ओर निर्देशित बुद्धि से श्रेष्ठ मानते हैं, अब यहां सकाम कर्म तो चलिए आउट हो गया। अब भगवान ने यह भी इंगित किया था, एषा ते अभिहितः सांख्ये, कि तुम अब मैंने तुमको बताया आत्मा के बारे में बुद्धि, लेकिन तुम नहीं समझ पा रहे हो तो निष्काम कर्म योग करो। तो अब लग रहा है ना ऐसा कि निष्काम कर्म योग कुछ कम है, अच्छा ये नहीं कर पा रहे तो ये कीजिए। आगे भी भगवान बिल्कुल यही करेंगे, सांख्य योगो पृथक बाला प्रवदंती न पंडिता। ये सांख्य यानी आत्मा अनात्मा का विवेक और योग अर्थात निष्काम कर्म योग, ये एक ही हैं, अलग नहीं है। लेकिन ऐसा भगवान ने बोला कि लग रहा है कि निष्काम कर्म योग कम है। कुछ कैच कर रहे हैं इस बात को? 2.39 की आप अगर एनालिसिस को देखेंगे तो उसमें लग रहा है कि तुम आत्मा को नहीं समझ पा रहे हो ना, अच्छा ठीक है, तो अब तुम निष्काम कर्म योग करो जिसके द्वारा तुम भगवान की कृपा को प्राप्त करोगे, अंतःकरण शुद्ध हो जाएगा, तुम आत्मा की अनुभूति करोगे। तो एकदम स्पष्ट लग रहा है कि निष्काम कर्म योग जो है हल्का है, कुछ कुछ कम है, और आत्मा आत्मज्ञान श्रेष्ठ है। तो इसलिए वो कह रहे हैं कि आपकी अभिमति ऐसी है, और भगवान ऐसा नहीं कह रहे हैं, अर्जुन सोच रहे हैं कि भगवान की ऐसी मति है। मति मतलब जिसको हम श्रेष्ठ मानते हैं, अच्छा मानते हैं। इज इट ओके? ठीक है। तो यदि आप आत्मा की ओर निर्देशित बुद्धि को निष्काम कर्म की ओर निर्देशित बुद्धि से श्रेष्ठ मानते हैं, जिसका उद्देश्य आत्मज्ञान उत्पन्न करना है, तो आप मुझे युद्ध जैसे घोर कर्म में क्यों नियोजित कर रहे हैं जो हिंसा को उत्पन्न करने वाला है? अभी बड़ा इंटरेस्टिंग है भाई। निष्काम कर्मयोग तो मैं मानता हूं बहुत अच्छा है, निष्काम कर्मयोग आत्मा की ओर ले जाने वाला, और उसको भी आप मान रहे हो कि वो आत्मा का डायरेक्ट परसेप्शन तो कम ही है क्योंकि साधन है। तो अब आप निष्काम कर्म योग से भी अत्यंत विपरीत इस हिंसात्मक कर्म को क्यों दे रहे हैं भाई? निष्काम कर्म योग से क्या उत्पन्न होगा? आत्मज्ञान। और इस घोर कर्म से क्या उत्पन्न होगी? हिंसा। कैच कर रहे हैं आप? ये नहीं कह रहे हैं कि आप मुझे निष्काम कर्म योग में क्यों प्रयोजित कर रहे हैं, ये प्रश्न नहीं है। सुनाई पड़ रहा है सभी भक्तों को, ये प्रश्न नहीं है कि आप मुझे निष्काम कर्म योग में क्यों प्रेरित कर रहे हैं। वो तो भगवान ने स्पष्ट बोल दिया, निष्काम कर्म योग करने से आत्मज्ञान प्राप्त होगा। ये यहां समझेंगे तो श्लोक को ठीक से समझेंगे आप। आपने कहा कि आत्मा का डायरेक्ट परसेप्शन करने की बुद्धि तुम्हारे पास नहीं है, तुम्हारा अंतःकरण शुद्ध नहीं, तो तुम निष्काम कर्म योग करो। तो हम तो ऐसा समझ रहे हैं, हमें लग रहा है कि निष्काम कर्म योग कुछ कम है, तो ठीक है, कम है कोई बात नहीं, लेकिन निष्काम कर्म योग कम से कम आत्मज्ञान की ओर तो है ना, डायरेक्टेड है। तो आप हमको निष्काम कर्मयोग में लगाइए ना, इंद्रिय संयम करें, ये सब कुछ करें, ये सब करें। ये अब हिंसा उत्पन्न करने वाले इस घोर कर्म में क्यों लगा रहे हैं? ये तो आत्मज्ञान नहीं प्रस्तुत करेगा ना, ऐसा अर्जुन सोच रहे हैं, इसलिए प्रश्न कर रहे हैं। अरे तो भाई युद्ध निष्काम कर्म भावना से किया जा सकता है, लेकिन अर्जुन कंफ्यूज है ना। ये कंफ्यूजन इस्कॉन भक्तों का भी हो जाता है, ऐसा मत सोचिए। एग्जाम्पल मैं सच्ची घटना बता रहा हूँ। गुणार्णवा प्रभु यहाँ मंदिर की सेवा में थे, मंदिर जब बन रहा था iskcon vrindavan का, और वो ईंट और सीमेंट गिन रहे थे, इतनी ईंट आई है, इतना सीमेंट आया। <laughs> तो प्रभुपाद जी से पूछे, नहीं Vrindavana ने पूछे कि प्रभुपाद बाकी सब लोग Hare Krishna कर रहे हैं, मैं ये सीमेंट के बोरे गिन रहा हूँ और ईंट गिन रहा हूँ। तो प्रभुपाद जी ने कहा this is pure devotional service. शुद्ध कर्मयोग की बात नहीं, शुद्ध भक्ति योग है। भगवान के लिए मंदिर बना रहा है, बना रहे हैं, ऑब्वियसली वो सोलह माला भी जब कर रहे थे, तो वहां व्यक्ति को ये भ्रम हो जाता है कि भाई ये तो भक्ति नहीं है, मैं कुछ कर्म कर रहा हूं इत्यादि। हम्म, भक्ति योग के संबंध में भी ऐसा हो जाता है। हमको एक भक्त बोल रहे थे, हमने बोला वो अच्छा बनाते हैं, कुकिंग करते हैं, हमने कहा शाम को भक्तों के लिए कुछ प्रसाद बनाइए। कर, कर तो रहा हूँ, लेकिन मेरा पढ़ाई का समय जो है कम हो जा रहा है। मैं आप लोगों को व्यक्तिगत रूप से बता रहा हूँ, मैं बहुत देर नहीं पढ़ता, ये मैं प्रैक्टिकल है। कोई कई बार मैंने कुछ बोल रहे थे, शायद उनको मेरा प्रवचन अच्छा लगा, क्या आपने इंग्लिश में क्लास दिया? बोले कि have you done Bhakti Vedanta? नहीं नहीं, पहले बोले have you done Bhakti Shastri? मैं कहा नहीं। Then have you done Bhakti Vedanta? हमने कहा जब बीटेक नहीं किया तो एमटेक कैसे करेंगे? <laughs> भाई जब भक्ति वेदांता बोलते क्या बोलते हैं? वैभव, सॉरी भक्ति वैभव, हाँ have you done भक्ति वैभव। हमने कहा जब भक्ति शास्त्री किया नहीं तो भक्ति वैभव में कौन एडमिशन देगा? <laughs> एक बार बड़ा मासूम सा प्रश्न किया हमने, आ जाता है समझ में। और ये आईआईटी की बुद्धि नहीं है, आईआईटी में जब था तब समझ में नहीं आता था। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि शास्त्र मत पढ़िए, लेकिन बुद्धि खपाते रहेंगे और भगवान की कृपा नहीं होगी तो समझ में नहीं आएगी बात। इसीलिए सभी चीजें आवश्यक हैं, इसीलिए भगवान सेवा के लिए भी बोल रहे हैं। आप जप कीजिए, भगवान की सेवा भी कीजिए, वैष्णवों की सेवा कीजिए, भगवान प्रसन्न होते हैं तब ये बातें और समझते हैं। इसका अर्थ ये नहीं कहना कि शास्त्र नहीं सुनना है, पढ़ना नहीं है, लेकिन आप देखेंगे कि एक स्थिति आती है कि पढ़ रहे हैं लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं। और एक, एक अब सुनते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे तो तुरंत क्लिक करने लगता है। क्लिक समझते हैं, हाँ ये बोल रहा है, ये बोल रहा है, ये बोल रहा है, ये बोल रहा है, ऐसे करके। Krishna has to reveal that knowledge within you.
Make sense to you? तो सेवा की भावना रहेगी तो सब ज्ञान प्रकाशित होता चला जाएगा। देखिए ये बड़ा महत्व, मैं कोई छोटा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, यहाँ पे बात आ रही है, मैं इसको रिलेट कर रहा हूँ कि प्रैक्टिकल सेवाओं का भी बड़ा महत्व होता है। मैं एक सच्ची घटना बता रहा हूँ, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, सब लोगों को शायद पता भी होगा। श्रील भक्ति सिद्धांत, भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जी से मदन मोहन मालवीय जी कोई बहुत गंभीर आध्यात्मिक प्रश्न करने के लिए आए। तो श्रील भक्ति सिद्धांत ठाकुर जी उनको बोले, एक मिनट रुकिए, वो थोड़ा सा किचन में विग्रह की सेवा के लिए कुछ बर्तन है तो उसको जरा मांज दीजिए। तो बड़े अच्छे व्यक्ति थे, उन्होंने जा करके माजा और बर्तन माजे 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 उसका लौट के आया, फिर बोले मेरा कुछ, फिर बोले क्या प्रश्न है? कहते मेरे प्रश्न का उत्तर हो गया। What is that? यहाँ तक कि श्रीपाद रामानुजाचार्य जी को भी कांची कांचीपूर्ण जी ने कहा कि वरद राज की सेवा कीजिए, तो वो जल लेके आते थे। कई कई दिनों तक, कई सालों तक जो भी समय रहा हो सेवा किया उन्होंने। यहाँ तक कि आप हद करेंगे, ये तो हद हो गई। दाशरथी उनके एक बहुत बड़े शिष्य थे, बड़े प्रकांड पंडित। आप लोग रामानुजाचार्य की कथा सुने, बड़ा रुचिकर। तो उनके गुरु श्रीपद रामानुजाचार्य के गुरु कांची गोष्ठीपूर्ण, गोष्ठीपूर्ण की बेटी घर वापस आ गए। क्यों? क्योंकि उनका, उनसे बहुत काम लग, करवाया जा रहा था, तो उनको एक रसोईया चाहिए था। तो दाशरथी ने श्रीपद रामानुजाचार्य से कहा कि हमको bhagwad gita का ये सर्वधर्मान परित्यज्य श्लोक समझ में नहीं आ रहा है, आप इसकी व्याख्या कीजिए। तो तब तो श्रीपद रामानुजाचार्य जी व्याख्या नहीं किए, और ये जब मौका आ गया कि रसोईया चाहिए तो दाशरथी को बोला आप जाइए रसोईया की सेवा कीजिए। और जो सबसे प्रकांड पंडित थे वो रसोईया किसकी, वो भी एक माता जी के assistant. This is too much, नहीं? उनके घर जाकर असिस्टेंट सेवा के रूप में सेवा कर रहे थे और बोले भी नहीं कि मैं पंडित हूँ। कोई पंडित से आप सेवा करवाएंगे माता जी, बर्तन मजवा दो, ये कर दो, बोले भी नहीं, चुप। क्या शरणागति थी उनकी। आप लोग विश्वास करेंगे इस बात पे? हो सकता है क्या मेरे से बर्तन, हम पंडित नहीं है लेकिन बोल रहे हैं मुझसे बर्तन मजवाएंगे आप लोग? नहीं। और हम मांजेंगे क्या? हम नहीं मानेंगे, आप लोग के बर्तन थोड़ा मांजेंगे। <laughs> ऐसा विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, लेकिन ऐसा है कि नहीं? आप लोग सोचेंगे ना प्रभु जी थोड़ा बर्तन मांजने के लिए दिक्कत है, कपड़े धोने के लिए <laughs> चाहिए, ऐसा नहीं, कोई सोचेगा भी ना। कोई भी थोड़ा पंडित है बोल रहा, पंडित तो मैं है नहीं लेकिन कुछ जानकार है व्यक्ति, तो ऐसा नहीं, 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 ऐसा कैसे वो कह सकते हैं, सोच कल्पना भी नहीं आया ना, सपने में भी सोचा नहीं कि मैं बर्तन मांज रहा हूँ आप लोग का <laughs> है कि नहीं। अब वो व्यक्ति इतने नम्र, एक साल तक वो बर्तन मांजते रहे, सब कुछ करते और बता नहीं रहे हैं। तो हुआ ये एक बार कि उस गांव में एक पंडित जी आए और वह मायावाद बोल रहे थे। अब ये बैठे और उनको से सहन नहीं हुआ <laughs> और उठ करके वो उनसे वाद विवाद किए, शास्त्रार्थ करके उनको हरा दिए। और उनको आश्चर्य हुआ, ये बर्तन मांजने वाला <laughs> मुझसे शास्त्रार्थ कर रहा है ऐसे, और हरा भी दिया। तो फिर उनका मालूम चला कि ये दाशरथी हैं। ओ, फिर तो उनसे सेवा नहीं ले सके। तो खैर फिर रामानुजाचार्य जी के पास वापस गए। फिर रामानुजाचार्य ने कहा कि हाँ आप नम्र हो गए, अब आपको मैं बताता हूँ कि सर्वधर्मान परित्यज्य का क्या अर्थ है। Very interesting.
तो मैं खाली कह रहा हूं कि ऐसा लग रहा है कि व्यक्ति फिजिकल कुछ कार्य कर रहा है और उसका कोई प्रभाव नहीं होगा, लेकिन आप देखिए वो फिजिकल सेवाएं जो हैं उसके पीछे एटीट्यूड है, वह सही रख करके सेवा करेगा तो फायदा होगा। मेक सेंस टू यू? जैसे यहाँ पे आप देखिए कि दाशरथी केवल बर्तन नहीं मांज रहे थे, वो अपनी गुरु की आज्ञा का पालन करते हुए ये कर रहे थे, गुरु प्रसन्न होंगे इसलिए ऐसा कर रहे थे। मेक सेंस टू इट? तो ये भ्रम हो जाता है कि हमें कोई प्रैक्टिकल सेवा दी गई है तो उससे हमारा हृदय शुद्धिकरण नहीं होगा। ना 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 ना, नहीं, ऐसा नहीं है। ये भ्रम हम लोगों को भी हो जाता है, आप समझने का प्रयास कीजिए। हाँ, तो लोग प्राय सोचते बस बस जाकर के बस कहीं प्रभुपाद को हिट करेंगे, बस अकेले बैठ के bhajan करना है, ये करना है। और फिर प्रभुपाद जी के मजाक करते हैं, कहते हैं और माया कहेगी तुम कितना थक गए हो, थोड़ा बीड़ी क्यों नहीं पी लेते हो? <laughs> तुम थोड़ा थक गए हो, थोड़ा बीड़ी पी लो। <laughs> हो गया मेडिटेशन समाप्त। आप मुझे युद्ध कर, तो समझा गया मैं सब बातें क्यों कह रहा था। उनको लग रहा है कि ये हिंसा कौन सा आत्मज्ञान प्रस्तुत करने वाली है। आप मुझे युद्ध करने की आज्ञा देने वाले शब्दों से क्यों उकसाते हैं? आपने सुन लिया था, तस्मात् युध्यस्व, तस्मात् उत्तिष्ठ इत्यादि क्यों बोलते हैं? वह बुद्धि जो आत्मा के बोध को जन्म देती है, इंद्रियों के कार्य से वैराग्य उत्पन्न करती है। ये स्पष्ट समझ में आ रहा है, जिसको आत्मा का अनुभव होगा, आत्मन्य आत्मनः तुष्ट स्थितप्रज्ञ सतोच्यते, आत्मा के कार्यों में, आत्मा की अनुभूति में वो संतुष्ट है, तो वो देह के कार्यों में क्यों प्रवृत्त होगा? इस उद्देश्य के लिए व्यक्ति को इंद्रिय निग्रह, इंद्रिय स्वयं करना होगा और अन्य साधनों को नियोजित करना चाहिए जो एक ही प्रकृति के हों, ना कि विपरीत क्रियाओं को जो सभी इंद्रियों को नियोजित करती हों। इसका समझने का प्रयास कीजिए। इंद्रिय व्यक्ति स्वयं करेगा, इंद्रिय स्वयं करे, आत्मा अनात्मा का विवेक रखे, मेडिटेशन करे, ये सब करे तो इससे व्यक्ति को आत्मा की अनुभूति प्राप्त होगी। इंद्रिय को संयमित करने की बात कर रहे हैं और आप तो सारी इंद्रियों को रिलीज करने के लिए बोल रहे हैं। नियोजित में तो ना इंद्रियों को लगा के युद्ध करना पड़ेगा, ऐसा तो नहीं कि आंख कहीं और देख रही है और हाथ से बाण मार देगा। आंख युद्ध करने में आंख लगानी पड़ेगी कि नहीं? चलिए युद्ध छोड़ दीजिए, स्कूटर चलाने में, स्कूटी चलाने में आंख लगानी पड़ती है, हाथ, पांव, दिमाग। आप देखते होंगे, आपने महसूस किया होगा कि आप 15-20 किलोमीटर गाड़ी मोटरसाइकिल चला दीजिए, आप एकदम थक जाते हैं। नहीं थकान होती है? बहुत थकान होती है। मेरे को तो बहुत होती थी जब मथुरा जाता था मैं, बहुत पहले की बात है। यहाँ से जाओ और लौट के आओ, ऐसा लगेगा बस खाली आधे घंटे की बात है, लेकिन आप देखेंगे कि यू फील वेरी एग्जॉस्टेड, क्योंकि एक क्षण के लिए भी आप इनअटेंटिव नहीं हो सकते हैं। ऐसा तो नहीं इस जब में सोते रहते हैं लोग, सो जाए, <laughs> ऐसा नहीं हो सकता ना। आप मेरे मेरे समझने का प्रयास कीजिए कि भाई युद्ध जब चल रहा है, चलो यहाँ तो आप युद्ध नहीं कर रहे, खाली स्कूटी चला रहे हैं बस। वैसे ये भारत में वो युद्ध से कम नहीं है, कोई भी व्यक्ति कहीं भी किधर भी मार देता है, वीडियो गेम जैसा खेलते हैं। लेकिन अब जब युद्ध कर रहे हैं तो क्या एक क्षण के लिए भी व्यक्ति कुछ और सोच पाएगा?
जस्ट इमेजिन दैट. और वो युद्ध इस प्रकार का नहीं होता था छुप गए और गोली मार दी गई वीडियो गेम की तरह, ऐसा नहीं होता था। आमने सामने का युद्ध हो रहा है, वहां कुछ और सोचने का अवकाश क्या होगा? वहां आत्मा के बारे में सोचेगा व्यक्ति। अब आप विचार कीजिए, आप थोड़ी देर के लिए क्षत्रिय बन जाइए, अर्जुन बन जाइए और युद्ध करना शुरू कीजिए, तब आत्मा के बारे में सोचेंगे। मान लो यहाँ पांच छह गुंडे आ जाए, हम लोग गोली चलाना शुरू करें, आत्मा के बारे में सोचेंगे? <laughs> बताइए। अब आप देख, अब देख रहे हो, अभी तक हम ध्यान से सुनते नहीं तो शायद इसलिए छोड़ रहे हैं। क्या <laughs> युद्ध करते समय आत्मा की अनुभूति होगी? आप तो वैसे वही गुरुनानक प्रभु उस समय सीमेंट के बारे में सोचेंगे कि भगवान के बारे में सोचेंगे? सीमेंट के बारे में सोचेंगे, ईंट के बारे में सोचेंगे। लेकिन आप ध्यान से जानते हो इस बात को कि ईंट और गारा या सीमेंट जो कुछ भी वो किसके लिए, वो नहीं भूलेंगे। Srila Prabhupada इसको समझाते हैं बड़े सुंदर तरीके, तरीके से कि ये there has to be sense of love. जैसे एक माँ अपने बच्चे के लिए खाना बनाती है तो सोच नहीं रही कढ़ी उबली है कि नहीं, ये चावल बना है कि नहीं, लेकिन उसको ये स्मरण है कि वो किसके लिए बन रहा है। तो ये अर्जुन का एक भाव था कि भाई ये इस प्रकार से सारी इंद्रियों को अब रिलीज करने के लिए बोल रहे हैं, तो मेरी इंद्रिय संयम कहाँ होगा? लेकिन वो इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं। इंद्रिय संयम का तरीका क्या था? मत पर युक्त आसीत मत पर, भगवान की सेवा में नियोजित होने के लिए होगा। और ये युद्ध भगवान की इच्छा से हो रहा था कि धर्म की संस्थापना करना चाहते थे। इज इट ओके? ये बात अर्जुन थोड़ा मिस कर रहे हैं यहाँ पे। तो आप ऐसी ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं? विपरीत क्रियाओं को जो सभी इंद्रियों को नियोजित करती हों, उनको संग्रहित नहीं करती हों, उनको निग्रहित नहीं करती हों, उसमें क्यों नियोजित कर रहे हैं? ये कुछ समझा पाया मैं इसको? मेरा संतुष्टि तब है जब मैं जो समझ रहा हूँ वो आप लोगों को मैं समझा पाऊँ। तो हाँ बोलने के लिए कोई पेमेंट वेमेंट नहीं मिल रहा है, न समझ में आए तो आप हमको पूछ लीजिएगा, हिंदी थोड़ी सी अजीब सी लगेगी। इस तरह की भाषा को हम लोग सामान्यतः सुनते नहीं है तो इसलिए कठिनाई हो सकती है। जनार्दन बड़ा सुंदर है। जनार्दन अर्थात जो श्रेय की इच्छा वालों के द्वारा याचनीय है। जो लोग अपना परम कल्याण चाहते हैं वो भगवान जना-, जनार्दन, भगवान के श्री कृष्ण की उपासना करते हैं। तो जनार्दन होते हुए जो लोगों को श्रेय प्रदान करने वाला है, आप मुझे इस घोर कर्म में लगा रहे हैं जो मेरे लिए अत्यंत मतलब खराब का, खराब कह सकते हैं क्या, अंधकार में या विषम परिस्थिति उत्पन्न करेगा। कुछ समझ में आया जनार्दन का अर्थ? दूसरा केशव, अब मान लो भगवान कहें कि भाई मैं कह रहा हूं तो तुम मेरे कहने से मान जाओगे, तुम कह रहे हो माम नियोज्य, तुम्हारे अंदर सामर्थ्य नहीं है मेरी बात को टालने का, तो कहते हैं नहीं केशव, अर्थात जो ब्रह्मा और शिव को भी नियंत्रण में रखते हैं, तो अब मेरे लिए आपकी बात को टालना बड़ा मुश्किल है, असंभव है। तो आप जानते हो कि मेरी आपकी बात मैं टाल नहीं सकता, आप शिव जी और ब्रह्मा जी को भी नियमन में रखते हैं, तो मुझे अपने में नियमित करते हुए और यह भी होते हुए कि आप लोगों को श्रेय प्रदान करने वाले हैं, और वो अपने ही भक्त को इस प्रकार से विषम परिस्थिति में क्यों डाल रहे हैं?
शिव जी भगवान कृष्ण से हरिवंश में कहते हैं, इति ब्राह्मणो नाम ईशोहम सर्वदेहि नाम आवाम तवांग संभूतौ तस्मात् केशव नाम भाकु। क अर्थात ब्रह्मा और ईश मुझको यानी शिव जी को इंगित करता है, जो सभी देहधारियों के स्वामी हैं। हम दोनों आपके शरीर से प्रकट होते हैं, इसलिए आपको केशव कहा जाता है। तो बड़ा स्पष्ट है, ब्रह्मा जी तो भगवान विष्णु से प्रकट होते हैं और शिव जी ब्रह्मा जी से प्रकट होते हैं, तो इसलिए दोनों भगवान के शरीर से ही प्रकट हुए कहा जाएगा, उन्हीं के संतान हैं। ओके, आपकी आज्ञा की अवहेलना तो कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि आप तो ब्रह्मा जी और शिव जी को भी नियमित करने वाले हैं। इसलिए हे केशव, मैं आपसे प्रार्थना कर रहा हूं कि मेरे परम श्रेय के लिए मुझे स्पष्ट रूप से बताइए कि मेरे लिए क्या अच्छा होगा। कुछ समझ में आ गया? जनार्दन मतलब जिनसे लोग श्रेय की याचना करते हैं, केशव मतलब जिनकी बात कोई टाल नहीं सकता। तो हे, हे जनार्दन, मैं आपसे अपने श्रेय की याचना कर रहा हूं, मेरे लिए क्या अच्छा होगा बताइए। मैं आपकी बात टाल नहीं पाऊंगा, लेकिन इस घोर कर्म में हमको क्यों नियोजित कर रहे हैं, हमको नहीं समझ में आ रहा है, इससे मेरा क्या श्रेय होगा। एक बात हो सकती है कि आप लोग कहेंगे अरे भगवान में संशय कर रहे हैं। देखिए, गुरु की आज्ञा में भी संशय हो सकता है, जैसे गुणार्णव प्रभु ने सोच रहे थे, लेकिन संशय बना रहना खतरनाक है। संशय होना यह बुद्धि का लक्षण है। ऐसा नहीं कि अर्जुन एक भोंदू की तरह सुन रहे हैं, अर्जुन विचार कर रहे हैं। आप देख रहे हैं खटाक से प्रश्न किया, वो मनन कर रहे हैं, विचार कर रहे हैं कि भगवान ने क्या बातें बोली हैं, और उसके आधार पर वह संशय कर रहे हैं। और संशय को प्रस्तुत करने में कोई कठिनाई नहीं, और बहुत नम्रता से प्रस्तुत कर रहे हैं, ये भी देख लिया आपने। लेकिन संशय बना रहे तो बहुत कठिनाई है। गुरु में संशय नहीं कर रहे हैं, जो बोले वो ठीक से नहीं समझ पाए उसकी बात को क्लैरिफाई करना चाहते हैं। इसीलिए बोला गया था ना, परि आगे बोला जाएगा परिप्रश्ने न सेवया। और ये भी आप देख रहे हैं कि प्रश्न बाहर नहीं जा रहा है, प्रश्न भगवान की बात पे ही है, बात चल रही उसी संवाद के संबंध में प्रश्न है। Is it all okay? Next note, ये चक्रवर्ती पाद ने दिया है, जनार्दन आप तो जन अर्थात स्वजन, आपका मित्र हो ना, उसको अपने आदेश के द्वारा पीड़ा प्रदान करते हैं। अर्दन मतलब <laughs> दलन करना, परेशान करना, मारना। तो क्या <laughs> ये एक टेस्ट के लिए बोल रहे हैं, जनार्दन मतलब आप अपने ही व्यक्ति को इतना दुख दे रहे हैं, हमको तो बहुत दिक्कत होगी युद्ध करने में, तो समझना चाहिए हमारी पीड़ा जनार्दन, अब हम ही को परेशान कर रहे हैं ऐसा करके। ये भक्त लोग बहुत महाराज पे बोलते हैं कि एक शिष्य था, उसको गुरु जी की बात पसंद नहीं आई, तो बोलता है गुरु जी हैं तो क्या कपाल पे चढ़ेंगे? <laughs> तो गुरु जी है तो कपाल पे चढ़ेंगे, महाराज को बोला। तो महाराज बोले गुरु मतलब कपाल पे चढ़े, डांट लगाए, आप कुछ गलत कार्य करते तो आपको समझाए भाई ऐसा नहीं करो।
तो बहुत दुख दे रहे हैं आप। तो जनार्दन शब्द का एक अर्थ यहाँ पे लिया गया। तात्पर्य, श्री भगवान कृष्ण ने पिछले अध्याय में अपने घनिष्ठ मित्र अर्जुन को संसार के शोक सागर से उबारने के उद्देश्य से आत्मा के स्वरूप का विशद वर्णन किया और आत्म साक्षात्कार के जिस मार्ग की संस्तुति की है वह है बुद्धि योग या कृष्ण भावनामृत। कभी कभी कृष्ण भावनामृत को भूल से जड़ता समझ लिया जाता है और ऐसी भ्रांत धारणा वाला मनुष्य भगवान कृष्ण के नाम जप द्वारा पूर्णतः कृष्ण भावना भावित होने के लिए प्रायः एकांत स्थान में चला जाता है। इसी की व्याख्या मैं कर रहा था आप लोगों के सामने। किंतु कृष्ण भावनामृत दर्शन में प्रशिक्षित हुए बिना एकांत स्थान में कृष्ण नाम जप करना ठीक नहीं। इससे अबोध जनता से केवल सस्ती प्रशंसा प्राप्त हो सकेगी। अर्जुन को भी कृष्ण भावनामृत या बुद्धि योग ऐसा लगा मानो वह सक्रिय जीवन से संन्यास लेकर एकांत स्थान में तपस्या का अभ्यास हो। मैं कहा समझता हूं कि अब हमने जो डिस्कशन किया है उसके प्रकाश में प्रभुपाद जी का तात्पर्य एकदम स्पष्ट है। <clears throat> दूसरे शब्दों में वह कृष्ण भावनामृत का बहाना बनाकर चातुरी पूर्वक युद्ध से जी छुड़ाना चाहता था। जो उसका प्रिस्क्राइब्ड ड्यूटी है वो नहीं करना चाहता था। ये देखेंगे आप कि हमको प्रिस्क्राइब ड्यूटी वही अच्छी लगती है जो हमारे मन के अनुकूल हो। प्रसाद खाना, हाँ ये तो बहुत जरूरी है, ये तो कर लेता हूँ मैं, लेकिन कोई कहे जप करना या और कुछ करना हो तो वहाँ पे व्यक्ति को उसको उससे द्वेष करता है, ये काम हमको नहीं करना चाहिए, ये हमको अच्छा नहीं लगता है। लेकिन देखिए प्रिस्क्राइब का मतलब क्या होता है, प्रिस्क्रिप्शन का मतलब क्या होता है, आपको पता है? प्रिस्क्रिप्शन शब्द आपने कहाँ सुना हुआ है? वेरी गुड, हॉस्पिटल में सुना हुआ है। तो अब ये बताइए कि मान लीजिए आपके, भगवान ना करे, लेकिन मान लीजिए आपके पेट में दर्द है और मेरे सर में दर्द है, तो दोनों का प्रिस्क्रिप्शन एक ही होगा कि अलग अलग होगा? और कि नहीं नहीं आपने उसको वो वाली दवा क्यों प्रिस्क्राइब करी है, उसकी उसकी बीमारी अलग है, वो तुम्हारी बीमारी अलग है। यद्यपि हम सभी की बीमारी एक ही है अविद्या, लेकिन सबके स्वभाव अलग हैं। समझाया गया था ना अध्यात्म स्वभाव, तो स्वभाव के अनुसार प्रिस्क्राइब किया जाता है। Is all okay? सलाह आप हाँ जो भी कह लीजिए, नहीं प्रिस्क्रिप्शन मतलब ठीक होने वाला प्रिस्क्रिप्शन, दवा इस प्रकार से ग्रहण करनी है, ठीक है, सबको जब तो बराबर करना ही है, बराबर सोलह माला करना है, लेकिन सबकी अलग अलग स्थिति है। देखिए ये बात यहाँ पे आ रही है तो हम थोड़ा बोल दे रहे हैं कि प्राय लोग गृहस्थ संस्कार से युक्त होते हैं, तो उनको शास्त्र इसी प्रकार से बोलेगा कि एक समय में आप गृहस्थी स्वीकार कीजिए, लेकिन जिंदगी भर स्वीकार करने के लिए नहीं बोला जा रहा है। पच्चीस साल के लिए स्वीकार कीजिए और आप वहां भी भक्ति को ही केंद्र में लेके आगे बढ़िए। और कुछ एक आध दो लोग होंगे जो शादी नहीं करेंगे, तो दोनों एक दूसरे पे आक्षेप करने लग जाए तो ये कोई काम के नहीं ना, तभी तो शादी कर रहे हैं, सॉरी शादी नहीं कर रहे हैं, गलत बोल गया। और कोई कहे कि नहीं नहीं इधर ब्रह्मचारी कहे नहीं इधर भोगी हैं, महाभोगी हैं, तभी शादी कर रहे हैं, ये सब नहीं चलेगा। सबके लिए अलग अलग प्रिस्क्रिप्शन है और सभी लोग अपनी स्थिति से कहाँ सेवा ठीक से कर सकते हैं वहां से वो प्रगति करें। एक भक्त थे, हमको बोले प्रभु जी आश्रम में हमको ले लीजिए। हमने कहा भाई आप भक्त बहुत अच्छे हो, लेकिन आपके अंदर सुनने की भावना नहीं, आप सुनोगे नहीं फिर उनसे झगड़ा करके चले जाओगे।
तो ऐसा नहीं था कि मेरा उनसे कोई दुर्भावना थी, वो मन मन की स्थिति को देख लेते हैं। एक, एक, कुछ आपको इंडिपेंडेंस चाहिए तो फाइन, इट्स ओके, आप थोड़ा बाहर रह करके, भाई पैसे भी हैं सब कुछ है, बाहर रह के भजन करिए, भक्ति करिए। It was not out of hate. व्यक्ति की मनस्थिति को देख करके, पहले मैं किसी को भी आश्रम में ले लेता था ना, अब तो बहुत सारे फिल्टर लगा करके, रेकी फिल्टर, तानिश फिल्टर, रेकी फिल्टर, हाँ ये है। और <laughs> तो पूरा नाड़ी। कल भी रात्रि में एक व्यक्ति आया, प्रभु जी आपसे बात करने करने, हमने कहा रही है तनिष प्रभु अकेले रहते हैं, हमने कहा ये इंचार्ज है, इनसे बात कीजिए। <laughs> वहीं से बात करके वो फिल्टर हो गए। नहीं, आप ऐसा करिए, मथुरा में रहिए, <laughs> वहां रह के भजन कीजिए। तनिष प्रभु प्रेम से समझाए। He was not qualified. Everyone is not meant for brahmacharya. बहुत रेयर ऑफ द रेयर व्यक्ति को आ जाता है, क्योंकि आ जाता है तो मैं सोचता हूँ कि भाई ये रहे, इसको ध्यान दो, उतने में उसका मूड चेंज हो जाता है, लाइफ टाइम ऑफर दो महीने में समाप्त या दो दिन में समाप्त, <laughs> भाग जाते। You don't give that. हम सब चाह रहे हैं कि सभी लोग भक्ति करें, और प्राय प्राय लोग घर में ही रह के भक्ति कर पाते, करना चाहते हैं, वहीं रह के भक्ति करना चाहते हैं। मोस्टली बोल रहा हूँ, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हर व्यक्ति के लिए एक प्रिस्क्रिप्शन नहीं है। तो अब अर्जुन को भगवान युद्ध करने के लिए बोल रहे हैं, व्यासदेव जी को भी युद्ध करने के लिए बोल रहे हैं, शुकदेव गोस्वामी जी को भी बोल रहे हैं, नहीं कह रहे हैं। Is it all okay? और कमी कुछ नहीं है ज्ञान में, ये ध्यान दीजिएगा कि ब्रह्म विद्या, ब्रह्म विद्या है और दिया जा रहा है किसको? एक गृहस्थ को। और ब्रह्म विद्या का साक्षात्कार कैसे किया जाएगा? युद्ध करके। तो एक प्रमाणिक गुरु हर व्यक्ति के स्वभाव को समझते, उसके अनुसार भगवान की सेवा में उसको नियोजित करते हैं। तो कभी-कभी क्या सोचते हैं, ओ वो तो केवल जप कर रहा है, भागवत पढ़ रहा है, मुझे आप इस प्रकार से सेवा में नियोजित करो, ये क्या चीज़ है? तो ठीक नहीं। एक कहानी सुनी, सच्ची घटना। श्रीला भक्ति सिंह ठाकुर जी के एक शिष्य थे, वो तो ब्रह्मचारी थे, और अकिंचन कृष्णदास बाबा जी महाराज, तो वो ज्वाइन ही किए थे आश्रम, एकदम ज्वाइन ही किए थे आश्रम। और वो अब उनको नाम है रुचि पहले जन्म से ही थी, जैसे कह लीजिए, तो सुबह से शाम तक वो जप ही करते, बस दो टाइम प्रसाद पाते। तो इधर दूसरे भक्त को खूब सेवा दी गई थी, कहते ये क्या है, ये सुबह से शाम तक जप करता रहता और कुछ नहीं करता, दो टाइम प्रसाद खाता है और हमें इतनी सेवा दी जा रही है। तो उन्होंने कहा अच्छा, तो ऐसा करिए कल से आप जप कीजिए केवल। तो एक दिन बारह घंटे किए, दूसरे दिन बारह घंटे के, तीन चार दिन किए, उसके बाद नो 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 <laughs> हमसे और नहीं हो रहा है, हमसे और नहीं हो रहा है। तो हर व्यक्ति के लिए प्रगति का अलग-अलग सिस्टम है। तो यहाँ बहुत अच्छी बात प्रभुपाद जी कह रहे हैं कि चतुरा चतुराई पूर्वक चाह रहे युद्ध तो हमारे आत्म साक्षात्कार के लिए होगा नहीं, हटाओ छोड़ो उसको, खत्म करो, हम जंगल में जाके रहेंगे। लेकिन रह नहीं पाओगे। आप देखो, आप लोग सब भक्त हो, आप लोग से युद्ध करना संभव नहीं है। हमसे कहा कि तलवार उठा लो, हमसे नहीं होगा। लेकिन अब कुछ लोगों को कहो कि प्रवचन दे दो तो अरे भैया वो हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा क्या बोलना है क्या करना है। जो एक ब्राह्मणिकल स्वभाव का व्यक्ति होगा तो उसे कहते हैं ना, he can give lecture at the drop of a hat, <laughs> ऐसा कहा जाता है। बस ऐसे गिराई और बोलना शुरू कर देगा वो, उसको अच्छा, उसको उसमें बहुत अच्छा लगेगा। बट अब कोई व्यक्ति को कर्म में ये कर्म करना है, ये मैनेजमेंट करना है, वो करना है, ये करना है, तो वह उसका वैसा स्वभाव उसको वैसे नियोजित किया जाना चाहिए। वो वहां से भागेगा तो भाग पाएगा नहीं।
एक भक्त हैं, बहुत अच्छे भक्त हैं, बहुत अच्छे मैनेजर भी हैं, बहुत अच्छी सेवा करते हैं। तो एक दिन उनका मन में आया कि भाई बहुत सेवा हो गई, अब हम चलो अब बाबा जी बनेंगे, ये बनेंगे। <laughs> एक दिन गए किसी बाबा जी के पास, कहते हैं ना ये तो मेरे हिसाब नहीं किताब है, चलो चलो वापस चलो वापस इस काम में रह के सेवा कर। इतना आसान नहीं है और करने की जरूरत भी नहीं। देखिए मैं तो सीधी बात समझता हूँ, मेरा उद्धार किसी ऐसे व्यक्ति ने नहीं किया जो बस खाली जंगल में जाके जप कर रहा हो, स्वाभाविक सी बात है ना। आप में से किसी व्यक्ति किसी व्यक्ति का किया। हमारा शुद्धिकरण का सिंपल तरीका, खूब प्रीचिंग कीजिए, खूब प्रीचिंग कीजिए, जितना हो सके भक्तों की मदद कीजिए, लोगों को जोड़िए कृष्ण भावना में। And then you feel how you are charged in Krishna consciousness. अपने आप महसूस करते हैं कि नहीं? और जो कहे कि हम अकेले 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 bhajan कर लेंगे, जब कर लेंगे, वो उससे होता होता कुछ है नहीं, जो अपना कर रहे थे वह भी छूट जाता है। समझ पा रहे हैं मेरी बात? ये मैं तो अपना अनुभव कर रहा हूँ, आप लोगों को पता नहीं क्या क्या स्थिति है, लेकिन हम दूसरों की जब मदद करते हैं तो भगवान की विशेष कृपा प्राप्त होती है, विशेष कृपा प्राप्त होती है। नहीं तो भगवान गीता में क्यों कह रहे होते कि जो इस ज्ञान को मेरे भक्तों को देता है, क्योंकि भगवान जानते हैं गीता हमारे भक्त खुद तो गीता पढ़ेंगे नहीं, उनको जो पढ़ाता है वह है निश्चित रूप से मेरे पास आएगा। क्या आपको दिखाई नहीं पड़ रहा भगवान का धाम दरवाजा खोल दिया है? बस केवल एक, एक पुस्तक पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, अप्लाई कीजिए और, और उसके बाद दूसरों को बताइए। It's such a simple thing ना, ना कोई आपको 64 राउंड्स करने हैं या 128 माला करना, पता नहीं कौन कर पाएगा नहीं कर पाएगा, कुछ तो नहीं भगवान बोल रहे हैं। Chant 16 rounds and preach Krishna consciousness. होता है, जैसे मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, जैसे हमारे अभी सामने में है स्वाति कुमारी माता जी, तो उन्होंने दोनों को जोड़ा, एक स्वाति रानी शायद माता जी हैं और एक है मीना कुमारी, मीरा, मीरा कुमारी। तो ये दोनों बिल्कुल ऐसे हो, होना चाहिए आपके नज़र में जैसे आपकी बेटियां हों। वो नए लोग ऐसा नहीं कि आपकी सेम उम्र के हैं तो वो सेम ज्ञान से युक्त हैं, उनको समझाना पड़ता है, ऐसे भोग लगाओ, ऐसे खाना बनाओ, ऐसे भगवान की सेवा करो, छोटी छोटी बातें बतानी होती हैं और आपको स्वयं हस्तक्षेप करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि वो पूछेंगे अच्छा भोग कैसे लगाएं, जरूरी नहीं वो पूछेंगे, आपको बताना पड़ेगा भाई कैसे चल रहा है bhajan, तुम ठीक से जब हो रहा है कि नहीं, कितनी माला हो रहा है। ऐसे करके एक एक दो दो बच्चों को हम संभालेंगे तो बहुत तीव्रता से कृष्ण भावना का प्रचार हो जाएगा। इसी तरह से प्रचार होता है। नेक्टर इंस्ट्रक्शन में आप ददाति प्रति गृह्णाति वाला श्लोक देख लीजिएगा। अब हम वो भी समय मिलेगा तो वो पढ़ाऊंगा। Does that make sense? This is real devotee care. और इससे हम कहें कि नहीं हम बस अब केवल जप करेंगे, हम तो जिनका ध्यान रखते हैं वही मुंह पे लात मार के चले जाते हैं, वो तो होता ही है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, वो मुख, मुख मोड़ के चले जाते हैं, हम नहीं करेंगे, ये तो बहुत झमेला है, झंझट है, आपको क्या है, ये सब ये है, <laughs> ऐसे करके लोग बोलते हैं। यहाँ तक कि अब हमने रेकी सीख लिया है तो प्रभु जी गले में दर्द है, हीलिंग कर दीजिए तो हम जप करेंगे, तो यह भी करना पड़ता है। ठीक है हीलिंग हो गई, आ जाओ जब, हाँ अब आ गए जप करने के लिए। अरे भाई छोटे बच्चे हैं लोग, बताओ उम्र हमारे बराबर की होगी मान लो, लेकिन बच्चों जैसी बातें कर रहे हैं, हमारी हीलिंग कर दीजिए, हम नहीं कर पा रहे हैं। सबकी एकदम, मैं बता रहा हूँ, पहले मैं जब छोटा था ना तो मैं सोचा करता था कि मेरे पिताजी के पास बहुत बुद्धि है, तो बड़े लोगों के पास बुद्धि है। अब अनुभव हो रहा है कि बड़े लोगों के पास भी कोई बुद्धि नहीं है। जब तक कृष्ण भावना भावित नहीं होगा, वो 25, 30, 35 साल का व्यक्ति के पास भी कोई बुद्धि नहीं होती।
कुछ नहीं होता है जो ऐसी बातें करते हैं। आई मैं खाली बोल रहा हूँ, पीछे नहीं हटना है, पीछे नहीं हटना है किसी भी तरह से। You must take up this preaching mission, भागने का नहीं। और नहीं तो फिर महाराज प्रभुपाद बड़ा अच्छा कहते हैं, माया कहाँ नहीं है। जब तो बहुत देर से हो गया, <laughs> गला सूख रहा है, थोड़ा बीड़ी पिए या चाय पिए, ऐसा कुछ हो जाता है। <laughs> ठीक है, आप लोग बीड़ी नहीं पीते होंगे उम्मीद है, लेकिन, लेकिन प्रभुपाद बोल रहे हैं, आप प्लीज सुनिएगा, 3.1 के लेक्चर में प्रभुपाद बोलते हैं पीछे नहीं भागना है। आप लोगों ने देखा भी होगा जब खूब प्रीचिंग करते तो मन पवित्र रहता है, और बस आकर बैठ जाओ चुपचाप तो ये पता नहीं क्या क्या कुछ कुछ <laughs> फर्जी की चीजें आने लग जाती हैं। बहुत अच्छी बात है। किंतु एक निष्ठ शिष्य होने के नाते उसने ये बात अपने गुरु के समक्ष रखी और कृष्ण से सर्वोत्तम कार्यविधि के विषय में प्रश्न किया। उत्तर में भगवान ने तृतीय अध्याय में कर्मयोग अर्थात कृष्ण भावना भावित कर्म की विस्तृत व्याख्या की है, तो उसको हम आगे सुनते चलेंगे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को श्लोक अच्छा लगा होगा, हमको तो बहुत अच्छा लगा था श्लोक, और उसका बेस समझ में आया कि अर्जुन ने क्यों प्रश्न किया। कोई प्रश्न यहाँ पे है नहीं। भक्ति शास्त्री और भक्ति वैभव में क्या क्या चीज़ है? हाँ, ठीक है। <laughs> ये लग रहा है एकदम नए बच्चे हैं, इन्हें कुछ पता नहीं है। ठीक है, इसके लिए अपने काउंसलर को पूछ लीजिएगा क्या होता है, इस प्रश्न हमने उत्तर नहीं देंगे। जैसे एक मैं एग्जाम्पल, हमारे एक भक्त हैं कि जो अभी एक कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, और मैं कल इस तरह मजाक से बना रहा था, लेकिन देखिए अगर हृदय में इच्छा है तो आप उसको त्यागने के चक्कर में मत छोड़िए, वो आपसे त्यागी नहीं जाएगी। उसको कीजिए, लेकिन भगवान की सेवा में जोड़ने का प्रयास कीजिए। डज that make sense? मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ ना। जब मेरे को आईआईटी में जाने की इच्छा थी तो मैं अब ये कोई कह देता कि नहीं तुम छोड़ दो, निष्काम हो जाओ, ये हो जाओ, मैं कभी छोड़ने वाला नहीं था। इसलिए I can relate with anyone who has any material desires, और इसमें कोई दिक्कत नहीं। पता, बड़ी सुंदर बात आप भागवत सुनेंगे पांचवें स्कंद में चक्रवर्ती बात कहते हैं कोई, कोई सकाम भक्त है ही नहीं। वाह, कोई सकाम भक्त भगवान विष्णु का, कृष्ण का कोई सकाम भक्त है ही नहीं। आप कहेंगे ये क्या मतलब है? आ, नहीं नहीं हमारे हृदय में तो इच्छाएं हैं। तो कहते हैं नहीं, भक्ति करने वाला निष्काम हो ही जाएगा, और ये <laughs> कुछ समय में होगा, मान लो 100 साल में हो, 100 जन्म में भी हो, तो भी निष्काम हो ही जाएगा, थोड़ी देर में हो जाएगा, शुद्ध हो जाएगा। 100 जन्म बहुत ज्यादा बोल रहा हूं मैं, चैतन्य महाप्रभु उतनी देर नहीं रुकने वाले हैं। <laughs> बहुत कृपालु हैं प्रभुपाद जी, बहुत कृपालु हैं। अपने जीवन में अभी देख लीजिए कितना परिवर्तन है। बल्कि मैं फिर से बोलूंगा, बड़ी गर्व हो रहा है कि हमारे एक स्टूडेंट हैं, बड़ा पैसा कमाते हैं, अच्छा पैसा कमाते हैं, नाम नहीं बताऊंगा, लेकिन उनकी पत्नी भक्त नहीं है। वह भी कह रही है तुम्हारी तो कोई एस्पिरेशन ही नहीं है। क्या मतलब क्या हुआ? तुम तो पूर्णतः निष्काम हो, भगवान क्या देखेंगे, भक्त क्या देखेंगे। वो एक अ, मतलब अभक्त पत्नी भी स्वीकार कर रही है कि तुम तो निष्काम हो। It's very great, how to say, appreciation. अगर आप बेचारे, वो बेचारे दुखी हो रहे थे, बोले थे कि क्या बोल रही है। हमने कहा नहीं, she is appreciating that you are selfless.
इसी तरह से दूसरे लोग भी करते होंगे, भाई देख रहे हैं कि माता जी के उनके पति बोलते तुम में तो किसी चीज़ में इंटरेस्ट ही नहीं है। <laughs> अप्रिसिएट कर रहे हैं, अप्रिसिएशन कर रहे हैं। अब ऐसा नहीं कहा जा रहा है कि आपको इंटरेस्ट नहीं है, आपका इंटरेस्ट उन चीज़ों में नहीं जिसमें होना नहीं चाहिए। सही है कि नहीं? पिक्चर देखने में इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं, लेकिन गीता सुनने में इंटरेस्ट है, भागवत सुनने में इंटरेस्ट है। वो लोग भी अप्रिशिएट कर रहे हैं। यही तो कृष्ण भावना की ब्यूटी है कि लोग अप्रिशिएट करते हैं। और क्या हम लोग शुरू हुए थे, आईआईटी में जाओ, आईआईटी में जाओ, ऐसे मैं अपनी एग्जाम्पल दे रहा हूँ, और भी बहुत सारी भौतिक इच्छाओं को लेके से युक्त होकर चले थे। तो करते रहिए कृष्ण भावना के कर्मों को। ओके, कोई प्रश्न है क्या? एक प्रश्न है कि क्या आप बुद्धि योग समझाएंगे? देखिए बहुत सिंपल सी बात है। बुद्धि मतलब मैं आत्मा हूं, पहले उस बुद्धि के द्वारा निर्णय कर ले, मैं कॉन्शियस जीव हूं और भगवान श्री कृष्ण मेरे स्वामी हैं। तो बुद्धि योग का मतलब क्या है? मेरा कर्तव्य है अपने कर्मों के द्वारा, हर कार्य के द्वारा उनको संतुष्ट करना, और अगर मैं नहीं करूंगा तो मैं कर्म बंधन में फंस जाऊंगा। इस बुद्धि का उपयोग करके व्यक्ति कार्य करे, कार्य करना नहीं छोड़े। आप देखो ना, कुछ लोगों को कुकिंग बहुत अच्छी लगती है तो भगवान को अर्पित करेगा। मान लो जैसे कोई भक्त अभी तैयारी कर रहे हैं नौकरी के लिए, ठीक है आप नौकरी की तैयारी कीजिए, लेकिन ये सोच लीजिए कि जो धन आएगा वो भगवान की सेवा में लगाऊंगा। सिंपल, मेक सेंस? ये चीज़ रहती है। तो इस तरह से होता है। अब आगे जाकर के वो नौकरी फौकरी करने का भी मन समाप्त हो जाता है। <laughs> ये भी हमने देखा है। मैंने, आपका पता नहीं, हमको तो बहुत तीव्र इच्छा थी आईआईटी में जाएंगे जाएंगे, छः महीने बाद अरे भाई कहाँ फंस गए, कहाँ फंस गए, कुछ नहीं, किताब भी नहीं उठाई जा रही। ये मैं एक लाइन बोलूंगा बड़ी ज़बरदस्त है, इच्छा है तो उसके अनुरूप कार्य होगा, और इच्छा ही नहीं होगा तब। ये लोगों की काउंसलिंग मुझे बहुत हेल्प करता है। मैं एक भक्त को बोला, भाई आप इतना दूर स्कूटर चला के जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती? कहते नहीं कोई दिक्कत नहीं होती। तो मैं बस, भक्त बहुत अच्छे हैं लेकिन अभी कुछ है आसक्ति इसलिए जा रहे हैं, आ रहे हैं। और जिस दिन भगवान समाप्त कर देंगे उस दिन स्कूटर का साइकिल भी नहीं चलेगी। <laughs> नहीं, नहीं चला सकते, नहीं चला सकते। एंड मैं मजाक नहीं बना रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ ना कि जो कार्य करने का मन नहीं है वो नहीं है तो फिर नहीं कर पाएंगे। ये मैंने एक बार बहुत बड़ी गलती कर दी थी। एक भक्त का बहुत कुछ डॉक्टर वगैरह दुकान वुकान खोलने की इच्छा थी, तो मैं थोड़ा हैवी बोल दिया था, तो बेचारे बिदक गए वो। मैंने कहा अब नहीं, नहीं, अब मैं बोला हाँ आप खोलिए, आप खोलिए उसको, लेकिन उसको भगवान की सेवा में लगाइए। हाँ अब ही ठीक है प्रभु जी, आप अच्छा बोल रहे हैं। मेरी गलती थी, तो मैं सीख रहा हूँ उससे कि ना, ये देखो कि व्यक्ति क्या करना चाहता है, वो भगवान की सेवा में नियोजित करने का प्रयास कीजिए। ठीक है। So this is actually very nice. This, this, this काम कर्म योग, कर्म योग is very nice. मतलब कुछ कर्म करने की जो प्रवृत्ति है उसे कृष्ण के लिए करिए, उसमें इतना स्वीट टेस्ट आता है कि क्या क्या कहा जाए। किसी को खाना बनाना आता हो, भक्तों के लिए बनाओ, ओह कितना आनंद आता है, है कि नहीं? जैसे आप जानते हैं मुझे थोड़ा बोलना अच्छा लगता है शास्त्र में, तो शास्त्र को बात बोलने में कितना सुख मिलता है। लगा दो उसे, पूरी ताकत लगा दीजिए, क्या दिक्कत है। कुछ लोग डिजाइनिंग जानते हैं तो डिजाइनिंग में पूरी ताकत लगा दीजिए। यही प्रभुपाद जी से एक शिष्य ने पूछा, प्रभुपाद जी मैं आपके लिए क्या करना कर सकता हूँ? प्रभुपाद ने कहा तुम क्या करना चाहते हो?
कितने इंटरेस्टिंग है प्रभुपाद। और फिर जिस तरह जो उसकी प्रवृत्ति थी उसमें उसको परिवर्तित किया गया। यही ट्रिक मैं लगाने का प्रयास करता हूँ, कौन व्यक्ति, मैं देखने का प्रयास करता हूँ कौन व्यक्ति क्या कर सकता है और फिर उसको उसमें हम परिवर्तित करने का प्रयास करते हैं। लेकिन जंगल में नहीं भागने देंगे किसी को। <laughs> जंगल में जाके बीड़ी पियोगे, <laughs> ठीक है कि नहीं? Vrindavana में आइए और किसी वन में जाने की जरूरत नहीं है। प्लीज Vrindavana में आने के बाद भी सबका प्रचार का भाव होना चाहिए, मेक सेंस। और भगवान ने कितना बड़ा आशीर्वाद दिया, यहीं बैठे बैठे कितने लोगों को प्रवचन कर सकते हैं। देखिए ना, हम भरतपुर आते थे, तीस पच्चीस तीस लोग आते थे, उधर कहीं और जाएंगे, वो कितने लोग आए, चालीस लोग आ गए। अभी देखो साठ फिफ्टी नाइन लोग बैठे हैं और रोज आज सुनने वाले लोग हैं, रोज सुनने वाले एक ही समय में। तो अपनी अपनी दुकानें खोलिए, जूम के द्वारा कुछ शुरू कीजिए। ये इच्छा आपके मन में आएगी तो जरूर आप बताएंगे, ठीक है। Will stop here. और कोई प्रश्न है नहीं अभी।